धनूर आसी वालू के तिये दो हजार चोबिस के साल में होगा अच्छा लाप, जादतर इस साल में होंगी आपकी इच्छाएं पूरी, आपके मन में चलेंगे इस साल में कही विचार आपका सोचा हुआ काम भी हो सकता है पूरा, मन की भक्ती सर्दा बनेगी इस साल में प्रबल, पैसों का भी मिलता रहेगा अच्छा लाप, इस साल में मिलेगा अच्छा मान सम्मान, किसी भी चीज का मिल सकता है अच्छा अपसर, नौकरे में करना पड़ सकता है संगर्स, बिजनिस प्यापारियों को मिलता रहेगा लाप, बेवाहिक जीवन में दिखेगी सामान्य इस्ततियां, इस्तरियों महिलाओं को मिलेगा इस साल में अच्छा लाप, इस साल हो सकती है आपकी अच्छी तरक्की, बिद्यार्थियो को भी मिलता रहेगा अच्छा लाप अगर हम बात करें धनुरासी की तो धनुरासी वालों के लिए यहाँ साल अच्छा लापकारी है आप जिस चीज में मेनत करेंगे दीरे दीरे वहा कारे भी आपका सपल होता दिखाई देगा इस साल में सपलत के प्रबल योग बन रहे हैं आपके मन में किसी भी कारे के प्रती अच्छी खुसियां रहेगी आपकी मेनत आपका किया हुआ काम दीरे दीरे सपलता की और अवश्य जाएगा सबसे अच्छी जो बात है वहाँ ये है कि आपके अंदर इस साल में अच्छी फुरती रहेगी स्वास्ते भी आपका इस साल में अच्छा साथ देगा आपके मन में कही बिचार चलेंगे, कुछ बिचार ऐसे भी होंगे जो इस साल में सत्य होंगे, सपल होंगे इन बिचारों के चलते चलते आपका मन भक्ति की और भी इस साल में जाएगा आपके घर पर किसी परकार का धार्मिक कार्या हो सकता है या आपके मन में किसी परकार की धार्मी कार्य करने की इच्छा उत्पन हो सकती है या फिर आप किसी परकार की इस साल में भक्ती कर सकते हैं आप जिस कार्य को करते हैं उस कार्य के प्रती इस साल में धीरे धीरे तरक्की होती रहेगी पैसों का भी आपको समय समय पर अच्छा लाब दिखाई देगा इस साल में आपका अच्छा मान सम्मान रहेगा किसी परकार का लाब दायक अबसर भी आपके हाथ में आ सकता है आपके परिवार कुटुम्बी जन में सामान्य इस्ततियां दिखाई देगी परिवार में किसी परकार की इस्तती होने से आपको परिशानिया हो सकती है या आपको परिशानिया जेलने पड़ सकती है आपके जो संयोगी लोग हैं आपके रिस्तदार आदी लोग हैं उनका संयोग आपके साथ मिल जाने से आपके मन में प्रसंता रहेगी नौकरी करने वाले लोगों के लिए काम काज में थोड़ा संगर्स रह सकता है किसी परकार का काम बढ़ जाने से आपके उपर काम का बोज आ सकता है अनावसक पिवाज से आपको इस साल में जादतर बचना चाहिए बिजनिस ब्यापार में आपको अच्छा लाप मिलता रहेगा, आप लेन देन में बिसेश साबदाने रखें, बेवाहिक जिबन में देखा जाए तो बेवाहिक जिबन में इस वर्स में सामान्य इस्तियां दिखाए देगी, जादतर सुकमया योग अच्छे बन रहे हैं, आप जिबन की समस्याओं को सही करने का प्रियास करते रहेंगे, बिद्यार्थियों के लिए यहा साल अच्छा रहेगा, जो बिद्यार्थी इंजिनियर आदि की पढ़ाई कर रहे हैं, उनको इस साल में ज्यादा में ज्यादा मेंनत करने की आवशक्ता होगी, अब मैं आपको उपाई बताता हूं कि आपने उपाई क्या करना है। वैसे उपाई की बात करें तो धनुरासी वालों के लिए यहाँ साल अच्छा लापकारी है। गोचर ग्राउं के लिए तो बिसे इस उपाई किसी परकार की करने की आवशकता तो नहीं पड़ेगी। परन तो अगर आपको दिक्कते हो रही हैं तो यहाँ आपकी जनमकुंडली वर्सकुंडली में ग्राउं के कारण से हो रही है। तो आप अपनी जनमकुंडली वर्सकुंडली के हिसाब से अवश से इस साल में उपाई करें। तो आपके लिए यहाँ साल अच्छा रहेगा, म में रहेगा